नमस्कार दोस्तों, मैं आप आपको बताऊंगा डिमेट अकाउंट क्या है और आप कहां पे डिमेट अकाउंट खुलवा सकते हैं। मैं हूँ निकुंच टेक्सू विचार से, तो लीचेश्शिव कर देए। डिमेट का मतलब क्या है आसान तरीके से मैं आपको बता दूँ जैसे आप पैसे बैंक में सेविंग अकाउंट में रखते हैं वैसे ही आपके शेर डिमेट में रेते हैं यह होता है डिमेट यह डिमेट अकाउंट के अंदर जो भी आपका शेर आएगा उसके अंदर आपका स्टोर रहेगा जैसा आपका सेविंग बैंक अकाउंट के अंदर आपका पैसा सेव होता है वैसे ही डिमेट अकाउंट में आपका शेर हेलो केट होता है वहाँ पे स्टोर होता है उसको अपने statement में देख सकते हैं, उसका delivery report में देख सकते हैं और जब भी आपको statement चाहिए, तब आप bank से निकलवा सकते हैं जहां पर आपका saving account रहता है, लोग वहीं पर अपना demand account खुलवा लेता है ताकि वो सोचते हैं कि उसी में से हमारा जो bank है, उसमें से जो भी charges है, उसमें से debit हो जाए देखा जाए तो सब लोग यही सोचते हैं कि हमारा पैसा government के bank के अंदर demand account खुल रखा है इसलिए safe है, पर ऐसा नहीं है, private brokerage या फिर discounted brokerage का भी account खुल रखा है तो भी उसका safe ही investment है, क्योंकि वो सारा सेवी के नीचे उसका runson regulation के हिसाब से चलते है इसलिए आपको कोई ड़ने की जरुवत नहीं है, आपने अगर SBI में खुला है, ICA में खुला है या फिर कोई other discounted brokerage के अंदर आपका demand account है, आपको कुछ दरने की जरुवत नहीं है phone number सब registered होता है, जैसे ही वहाँ पे आपका share sale होता है, purchase होता है, तुरंती alert आता है आपके mobile पे आपको बता लग जाएगा कितना share allocate हुआ और कितना balance हमारे account में है, यह सारा किया जाता है favor of the shareholder, यह benefit है हमारे लिए, इसलिए आप बेफिकर होके अपना account खुला सकते हैं अभी मैं आपको बताऊंगा कि कहां पे आप demate account खोल सकते हैं, तो demate account खोलने के लिए अक्सर देखा गया है कि जहां पे आपका saving account है, मेरे पेसर पहले बोला, आप वहीं पे demate account खुलवा लेते हैं और government bank भरोसे मत है, इसलिए ज्यादा तर लोग उसे में demate account खुलवा लेते हैं, और मानते हैं कि हमारा share जो भी इसके अंदर demate account में है, वो safe है, पर दोस्तों ऐसा नहीं है, मैंने जैसे बताया कि savi के अंदर सब registered है, इसलिए आपको डरने की कोई आवेशक्ता नहीं है, त तो आप देख लिजिए, आपके हिसाब से जो भी discounted rate पे आपके अनुसार, जो अच्छा demate account आपको offer कर रहा है, वहाँ पे आपको जाना चाहिए, पेले इनके पास technology ज्यादा थी, उनके पास ज्यादा ही advanced knowledge था, इसलिए वो ऐसी service प्रोवाइड कर सकते थे, तबी हम उसके अंदर account खुला है, तो अच्छा है, पर आजकल अभी देखा जाए, तो discounted brokerage बहुती सस्ता हो गिया है, अगर आप देखें कि discounted brokerage वाले, आजकल ज्यादा ही discounted price पे आपको demate account offer कर रहे है, अगर आपने उसके अंदर account खुला है, तो आपको सिर्फ देना है 20 रुपिया पर transaction, जो साभी आपका सोधा हुआ है, दिन में 3-4 बार, तो 20 रुपिया हिसाब से आपको पैसा सिर्फ देना है, इसकाल competition market में दो brokerage आ गया है, एक तो है full service brokerage और discounted service brokerage, अभी आपको इसके अंदर किस में जाना है, तो full service brokerage पहले समझ लेते हैं, फुल brokerage service के अंदर, broker आपको थोड़ा बहुत leverage और तुसरा दो तिन अलतु फालतु आपको थमा देगा, और उसका service का एक्ष्ट्रा ज्यादा चार्ज ले लेगा, वो technology भी ज्यादा बता के आपको full service brokerage करके आपको ज्यादा पैसा ले सकता है, discounted service brokerage के अंदर, आपको discounted price मिलेगा, discount में आपको brokerage जो भी है, वो compared to full service बहुती कम है, उसका 100% है, तो इसका सिर्फ 5% है, उसका 100 रुपिया तो इसका सिर्फ 5 रुपिया आपको लगेगा, तो फालतु में पैसा brokerage में आप न लगाके, मैं बोलता हूँ, आपको discounted brokerage service के अंदर डिमेट अकाउंट खोलना चाहिए, पहले क्या था, फुल सर्विस brokerage के पास technology थी, वो अपने विसाब से फुल brokerage चार्ज करते थे, पर आजकल discounted brokerage के पास full service आ गई है, उसके अंदर full technology आ गई है, वो लोग technology का use करके, अपना discounted आपको देते है, इसलिए जो भी platform होना चाहिए, उसके अंदर सारी ये सब technology होनी चाहिए, और य सारी technology, discounted brokerage के अंदर है, तो आपको उसका benefit लेना चाहिए, मैं example देता हूँ, कि अगर आपको choose करना है, ATEL या Jio को, तो आप कौन सा choose करेंगे, Jio, क्योंकि Jio के अंदर सारी facility है, इसलिए ये discounted brokerage आपको पसंद करना चाहिए, और उसके अंदर आपको demate account खोलना चाहिए, और आप सब को फाइदे के लिए मैं बता दू, discounted brokerage का कौन से demate में आप खोल सकते हैं, तो Jiroda एक ऐसी company है, जो discounted brokerage पे आपका demate account खोलती है, इसके अंदर आप demate account खोलके, अपना जो भी trade, option, future, सब के अंदर आप सोधा डाल सकते हैं, तो इसके अंदर करना है क्या, इसक आपको link दे रखा है, उसके अंदर link पे जाके आपका नाम, email id और phone number देना है, और submit करना है, automatic phone आएगा, और आपका ये demate account खुल जाएगा, और ये service आप जो demate account खुलवाते हैं, तो इसके अंदर जब आप equity में share लेते हैं, तो आपका zero brokerage लगेगा, जी हाँ, मैं बोल रहा कितना बढ़ जाएगा, इसलिए जो भी आप equity में trading करते हैं, और वो भी delivery based पे तो आपका brokerage हो जाता है, zero, जो government taxes लगते हैं, वो charge करेंगे, तो उसके सिवा brokerage आपको zero लगेगा, ठीक है, और दूसरा, जो भी आपने load, चाहे आपने एक share लिया है, या हजार share लिया है, जिर्फ याद रखना है, कि पाच बार आपने सोदा किया है, तो आपका 100 रुपया लगेगा, एक तब easy calculation, और आपके लिए बहुत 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 बैहतरीं discount brokerage का है, इसलिए जल्दी से आप नीचे link पे जाएए, click करिए, और अपना information बरिए, और मुझे send कर दीजिए, automatic phone आएगा, और आपका demand account खुल जाएगा, करिबन 300 से 400 रुपय में आपका, ये discount brokerage में आपका खुल जाएगा, और 300-400 रुपय ये भी government उसके stamp के लेते है, वो charges है, और इसके सुभा, उसका कोई charges नहीं है, इसलिए मैं आपको suggest करता हूँ, जीरोधा में आपका account आज ही खुल काई नहीं, क्योंकि दोस्तों, जब भी मैं नए वीडियो लाता हूँ, आपके लिए एक दमाकेदार लाता हूँ, इसलिए बेल आइकोन भी दबा दीजिए,